कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। I am Sandeep Rawat, working as an assistant professor in AKT University. Last video में हमने पद्म पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार एंड राष्ट्रीय खेल पुरस्कार एंड आगामी खेल प्रतियोगिता के बारे में क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं। आप वन बाय वन जाकर वीडियो देख सकते हो। देखो सारे ही जितने भी अप अपकमिंग एग्जाम है like SSC, UPPS, UPPSC, AE exam, कोई भी अपकमिंग जितने भी एग्जाम है जहाँ पर Current Affairs पूछा जाएगा, इनसे बाहर क्वेश्चंस नहीं जाने वाले हैं। That's my guarantee. जितने भी देखो मैं टर्म्स लेकर आ रहा हूँ उनका मैं पहले बेसिक समझा रहा हूँ ताकि आप लोग इजीली समझ पाएँ and after that you can easily solve on the basis, uh, easily solve the questions on the basis of that particular terms, जो भी आपके टर्म्स पूछे जाएंगे। सो, आज हम लोग आईपीएल के बारे में डिस्कस करने वाले। That is the most important topic. You know most of the times आपके एक या दो क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, बट अब की बार आप कह सकते हो ये टॉपिक थोड़ा सा you know अभी कंप्लीट नहीं हुआ है आपका आईपीएल अभी चल रहा है, ठीक है, अभी प्रोसेसिंग में है, दस नवंबर को कंप्लीट हो पाएगा। तो थोड़ा सा जो अभी तक, जो पूरी एनालिसिस हम लोग नहीं कर सकते, एनालिसिस जब कंप्लीट हो जाता है तभी हम लोग कर पाते हैं। सो, कोई नहीं, जितने आपके टर्म्स यहाँ पर जनरेट हो सकते थे, जो बेसिक्स टर्म्स हैं जिससे आपके क्वेश्चंस अराइज हो सकते हैं, उसको मैंने यहाँ पर डिज़ाइन करके किया है। So now come to the basic concept. देखो आपकी बार आईपीएल का तेरहवां संस्करण है, तेरहवां सीज़न है, अभी तक बारह सीज़न कंप्लीट हो चुके हैं, अब की बार तेरहवां संस्करण है। इसकी जो स्थापना की गई थी दो हज़ार आठ में india के अंदर की गई थी, और इस चीज़ की जो परिकल्पना की थी वो दो हज़ार सात में ललित मोदी के द्वारा की गई थी। सोचा गया था इसके बारे में किस गेम को हम इस्टेब्लिश कर सकते हैं और इस चीज़ को हम एक you know as a game as a game बना सकते हैं। तो इसकी परिकल्पना दो हज़ार सात में ललित मोदी जी ने की थी। देखो जनरली ये मार्च अप्रैल में गेम खेला जाता है, बट अब की बार कोरोना वायरस की वजह से ये गेम डिले हो गया और जनरली ये भारत के अंदर ही खेला जाता है, बट अब की बार कोरोना वायरस की वजह से भारत के अंदर इसको अनुमति नहीं मिली है। सो इसलिए इस गेम को यूएई में खेला जा रहा है, जो कि उन्नीस सितंबर से स्टार्ट हो चुका है और दस सितंबर को ये, दस, सॉरी, दस नवंबर को इसका एंड होगा। सो अब तक के you know मैंने बताया भी है बारह आईपीएल सीजन्स हो चुके हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा मुंबई इंडियंस चार बार जीत चुका है। अगर आप देख पा रहे हो मुंबई इंडियंस सबसे ज़्यादा आईपीएल जीत चुका है, चार बार जीत चुका है। दो हज़ार तेरह में इनको इन्होंने जीता था, दो हज़ार पंद्रह में जीता है, दो हज़ार सत्रह में जीता है, दो हज़ार उन्नीस में आईपीएल जीता है। दूसरे नंबर पर अगर बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग, तो यह टीम भी तीन you know लगातार लगातार नहीं है, दो बार लगातार और एक दो हज़ार अठारह में आईपीएल चैंपियन बनी है, that means तीन बार। तो एक क्वेश्चन देखो ये बन सकता है, ऐसी कौन सी आईपीएल टीम है जिसने लगातार दो बार आईपीएल जीता है? सो वो है चेन्नई सुपर किंग, क्योंकि दो हज़ार दस में भी उन्होंने जीता है, दो हज़ार ग्यारह में भी उन्होंने ये आईपीएल को जीता है।
नेक्स्ट, फाइनल खेलने के मामले में चेन्नई सुपर किंग्स सबसे आगे। देखो फाइनली जो फाइनल गेम्स होते हैं, ठीक है, जो फाइनल खेला जाता है तो इसमें 12 सीजन्स में सबसे ज़्यादा इन्होंने परफॉर्मेंस अच्छा किया है, वो फाइनल में पहुंच जाती हैं। 8 सीजन तक, अ, 12 में से 8 बार उन्होंने फाइनल में खेला है। सो ये क्वेश्चंस भी ब-, बन सकता है। फाइनल खेलने के मामले में कौन सी टीम सबसे आगे है, वो है चेन्नई सुपर किंग। 12 सीजन में से 8 सीजन में उन्होंने फाइनल खेला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, वहीं पर अगर हम लीग के इतिहास की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो रन, देखो ये 2019 तक का मैं डेटा बता रहा हूँ अभी, बट अब मैं जो क्वेश्चंस हम लोग करेंगे वो 2020 के डेटा पर करेंगे। सो 2019 तक के डेटा में सबसे ज़्यादा अगर, अ, रन की बात करते हैं तो वो रो-, अ, रॉयल चैन-, चैलेंजर्स बेंगलुरु के जो कप्तान है विराट कोहली, उन्होंने 177 मैचों में 5412 रन बनाए हैं, उनका रिकॉर्ड है अभी तक का हाईएस्ट। अब नेक्स्ट देखो बात करते हैं स्पॉन्सरशिप। देखो लास्ट टाइम अगर आप देख पा रहे थे इसकी स्पॉन्सरशिप, अ, वीवो ने की थी, बट अब की बार इसकी स्पॉन्सरशिप ड्रीम 11 कर रहा है, ठीक है। ड्रीम 11 जो है एक आपका यू नो स्पॉन्सर, ये टाइटलशिप, जो टाइटल है स्पॉन्सरशिप का वो किसके अंडर में है, ड्रीम 11 के अंदर में। सो, अ, नेक्स्ट अगर बात करते हैं 19 सितंबर को अबू धाबी में मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच पहला मैच खेला गया है। मुकाबले में तीन स्टे, ये जो आपके जो मुकाबले चलेंगे दैट मीन्स ये गेम्स जो खेले जाएंगे तीन, अ, स्टेडियमों के अंदर खेले जाएंगे। अबू धाबी, अ, एक शारजाह करके जगह है एंड दुबई, ये तीन जगह पर खेले जाएंगे। तिरपन दिनों में 53 डेज में एट, आठ टीमों के बीच में 60 मुकाबले होंगे। That is the important thing. देखो तिरपन दिन का ये पूरा टाइम होगा, उसमें 8 टीम है और 8 टीमों के बीच में 60 मुकाबले होंगे। इसकी शुरुआत 19 सितंबर से हो चुकी है एंड फाइनल इसका 10 नवंबर को होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब देखो हम डायरेक्टली क्वेश्चन पर आते हैं। अगर आप क्वेश्चन देख पा रहे हैं सो फर्स्ट क्वेश्चन है आईपीएल का पूर्ण रूप क्या होता है, that means what is the full form of IPL. तो आईपीएल की फुल फॉर्म देखो हमारे पास ऑप्शन देखो क्या क्या हो सकते हैं। इंडियन पैसा league, Indian premier league, Indian pop league, इनमें से कोई नहीं। So obviously the correct answer of this question is Indian Premier League. Indian Premier League, that is the correct answer of this question. ये तो हर किसी को पता होगा, बच्चे बच्चे से जाकर पूछ लो what is the full form of IPL. IPL चल रहा है तो सबको सब कुछ पता रहता है आईपीएल के बारे में। इंडियन प्रीमियर लीग। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईपीएल, अ, 2020 में कितनी टीमें हिस्सा ले रही हैं। आईपीएल 2020 में ऑप्शंस हैं 5, 7, 8, 10। सो अब की बार आईपीएल में जो हिस्सा ले रही हैं वो हमारे पास 8 टीमें हैं, ठीक है। 8 टीमों के नाम अगर आप काउंट करेंगे तो that means Chennai Super King, Mumbai Indians and, uh, Kolkata Knight Riders, Sunriser Hyderabad, Rajasthan Royals, Royals Challengers Bengaluru, Delhi Capitals, King Eleven Punjab. तो ये आठ टीमें अब की बार हिस्सा ले रही हैं I P, I, I P L के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आईपीएल 2020 का आयोजन किस देश में खेला, किस देश में किया जा रहा है, किस देश में किया गया है? सो आईपीएल 2020 का आयोजन यूएई के अंदर किया गया है। देखो india के अंदर कोरोना वायरस के चलते उनको अनुमति नहीं मिली है, सो इस चीज़ को यूएई ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है। यूएई के अंदर ये गेम चल रहे हैं अभी भी, you know फ़िलहाल में चल रहे हैं, प्रोसेसिंग में है। 10 नवंबर को इसका एंड होगा। So the correct answer of this option is, of this question, particular question is UAE is the correct answer. Now come to the next question. IPL 2020 की प्रायोजक कौन सी कंपनी है? That means उसको जो डिज़ाइन कर रहा है, उसको जो ऑर्गेनाइज करा रहा है, वो कौन सी कंपनी है? द आपके पास ऑप्शंस हैं वीवो, पतंजलि, पतंजलि, ओप्पो, ड्रीम इलेवन। देखो वीवो इससे लास्ट टाइम है जो 12वां सीज़न खेला गया था उसकी जो प्रायोजक कंपनी थी वो वीवो थी, बट अब की बार जो 13वां संस्करण खेला जा रहा है आईपीएल का, उसकी प्रायोजक कंपनी है Dream Eleven. So Dream Eleven is the correct answer. Now come to the next question. 2020 में आईपीएल का कौन सा संस्करण है? देखो 2020 में अभी तक मैं स्टार्टिंग में मैंने बता दिया था, अभी तक 12 संस्करण खेले जा चुके हैं। ये india, ये जो है आईपीएल का 13वां संस्करण है जिसको कि यूपी, यूएई के अंदर खेला जा रहा है। The correct answer of this question is 13। Now come to the next question. IPL 2020 की प्रोजेक्ट बनी ड्रीम 11 के टाइटल स्पॉन्सरशिप कितने रुपए में खरीदा गया है? That this question is very very important. देखो मे बी शायद ये रेयर बच्चों को पता होगा। जो, अ, ड्रीम 11 है उसने ये जो टाइटल स्पॉन्सरशिप कितने रुपए में खरीदी है, तो आपके पास ऑप्शंस होंगे 200 करोड़, 222 करोड़, 350 करोड़, पा-, 500 crore. So correct answer is 222 crore. So 222 crore that means, uh, Dream 11 जो कंपनी है, ठीक है, इस कंपनी ने 222 करोड़ में इसकी स्पॉन्सरशिप को खरीदा है। Now come to the next question. IPL 2020 की प्रोजेक्ट कंपनी ड्रीम 11 की किस कंपनी को रिप्लेस किया है? देखो मैंने बताया था क्वेश्चन बन सकता है। 2019 में जो 12वां संस्करण खेला गया था उसकी स्पॉन्सरशिप वीवो के अंदर थी, इसको अब रिप्लेस किया है ड्रीम 11 ने। So correct answer of question number 7 is Vivo. देखो आपके पास ऑप्शन है Oppo, Vivo, K I A, Nokia. So correct answer is Vivo.
Now come to the next question, IPL दो, दो हज़ार बीस का मैच कब से कब तक खेला जाएगा? कब से कब तक खेला जाएगा? स्टार्टिंग से हम लोग करते आ रहे हैं। That means देखो ऑप्शंस आप देख सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन is उन्नीस सितंबर से दस नवंबर तक, सेकंड is one सितंबर से चौदह नवंबर तक, नेक्स्ट वन is ग्यारह सितंबर से अट्ठाईस नवंबर तक, डी ऑप्शन is इनमें से कोई नहीं। सो करेक्ट आंसर है उन्नीस सितंबर से ये स्टार्ट हो चुके हैं और दस नवंबर को इनका लास्ट हो जाएगा। एक्चुअली फिफ्टी थ्री डेज़ का टाइम है। फिफ्टी थ्री डेज़ में you know आठ टीमें हैं, आठ टीमों में साठ आपके मुकाबले होने वाले हैं। तो ये फिफ्टी थ्री डेज़ में ये चीज़ फाइनल होगी जिसका एंड दस नवंबर के अंदर होगा। So the correct answer of this question is option number A, उन्नीस सितंबर से स्टार्ट हो गए हैं और दस नवंबर तक इसको खेला जाएगा। देखो अभी तक फाइनली नहीं हुआ है, तो फाइनल जब आ जाता है तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस और ऐड हो जाते हैं। अभी जो क्वेश्चंस डिज़ाइन होंगे इनके बेसिस पर ही होंगे। पूछा जाएगा कहाँ पर खेला जा रहा है, किस किस स्टेडियम में खेला जा रहा है, कौन सी कंपनी ने इसको स्पॉन्सर स्पॉन्सरशिप के अंडर में है। सो इस टाइप के क्वेश्चंस डिज़ाइन हो सकते हैं रिगार्डिंग आईपीएल। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो ड्रीम इलेवन किस तरह की कंपनी है। देखो these types of questions regarding IPL are very very important. Dream eleven के बारे में जो क्वेश्चंस डिज़ाइन हो रहे हैं आर वेरी इंपॉर्टेंट, आप देख सकते हो। जैसे इसमें ऑप्शंस हैं e commerce company, online payment company, online gaming platform, इनमें से कोई नहीं। सो ड्रीम इलेवन कंपनी जो है कॉमर्स कंपनी नहीं है, पेमेंट कंपनी नहीं है, गेमिंग प्लेटफॉर्म है ये। This one is the gaming platform. और इसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो महेंद्र सिंह धोनी हैं। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ड्रीम इलेवन कंपनी के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो महेंद्र सिंह धोनी हैं। और ये किस तरह की कंपनी है, एक ऑनलाइन एक गेमिंग प्लेटफॉर्म है जिसके लिए you know हम ऑनलाइन जाकर खेलते हैं। So that's belongs to Dream eleven. So correct answer of this question is option number C. Now come to the next question, Bharat में आईपीएल कौन सी संस्था द्वारा आयोजित किया जाता है? ऑप्शंस हैं बीसीसीआई, आईसीसी, फीफा या इनमें से कोई नहीं। देखो भारत के अंदर कुछ भी जो गेम होता है रिगार्डिंग क्रिकेट वो उसे बीसीसीआई ऑर्गेनाइज कराता है, board of cricket control of India, right. तो board of cricket control of India IPL को भी ऑर्गेनाइज कराता है, इसलिए सबसे धनी माना जाता है। देखो आप देख सकते हो कि आईपीएल का इतना you know बोलबाला क्यों रहता है, क्योंकि इसका you know in terms of money बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। अगर देखो छोटा सा एग्जांपल दूँ, जितने भी अलग अलग you know country के लोग हैं अपनी अपनी कंट्री के गेम को छोड़कर आईपीएल में पार्टिसिपेट करने आते हैं, आप लोग देखते भी हो। इवन हाल ही में हमारे जो कैप्टन थे मिस्टर कूल, उन्होंने भी अपनी you know ICC से आईसीसी से इस्तीफ़ा दे दिया है अब वो, बट उन्होंने आईपीएल से नहीं दिया है। You know the reason is in terms of money. ठीक है, अच्छे खिलाड़ी हैं बट जहाँ से मनी आती है इन टर्म्स ऑफ मनी तो हर कोई इससे लगाव करता है। सो that means जो आईपीएल की जो जो संस्था उसको ऑर्गेनाइज कराती है, that the correct answer is BCCI. But जितने भी विश्व कप वगैरह होते हैं ये बीसीसीआई किसके अंडर में आती है, वो आईसीसी के अंडर में आती है। जैसे हर हर कंट्री का you know अपना अपनी अलग अलग संस्था होती है, जैसे पाकिस्तान की अलग संस्था होगी, बांग्लादेश की अलग संस्था होगी एंड अमेरिका की अलग संस्था होगी। तो जितने भी अलग अलग स्टेट्स सॉरी अलग अलग कंट्री हैं सबकी अलग अलग संस्था होगी और उन सारी ये जो सारी संस्था हैं वो आईसीसी के अंदर आती हैं। I think समझ गए होंगे आप लोग। Next question is BCC BCCI की स्थापना कब हुई थी? 1928, 1950, 1999। देखो स्टार्टिंग मैंने बताया था, देखो इसकी स्थापना दिसंबर में 1928 में हुई थी। सो करेक्ट आंसर 1928 है। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में दिसंबर के माह में की गई थी। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन ये बन सकता है कि बीसी बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? आपके पास ऑप्शंस हैं अनिल कुंबले, सौरभ गांगुली, जय शाह, इनमें से कोई नहीं। So Gaurav Ganguly, Sourav Ganguly is the correct answer. Actually देखो इनका कार्यकाल ख़त्म हो चुका है, जब तक दूसरा पर्सन नहीं आ जाता है जब तक बीसीसीआई के अध्यक्ष यही रहेंगे। एक्चुअल में इनका कार्यकाल ख़त्म हो चुका है मिस्टर सौरभ गांगुली का। सो, अगर क्वेश्चंस ऑब्वियसली क्वेश्चंस डिजाइन होता है बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है, so obviously correct answer is Sourav Ganguly. But actually अगर देखा जाए, अगर आप रिसेंटली सर्च करोगे तो इनका कार्यकाल ख़त्म हो चुका है। जब तक कि न्यू बीसीसीआई के इसके कोई अध्यक्ष नहीं बन जाते हैं तब तक इनका कार्यकाल कार्यभार सौरभ गांगुली के ऊपर ही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इस इसके रिगार्डिंग आता है, बीसीसीआई की सेक्रेटरी कौन है? बीसीसीआई के सेक्रेटरी आपके पास ऑप्शन है अनिल कुंबले, जय शाह, सौरभ गांगुली, इनमें से कोई नहीं। सो बीसीसीआई के सेक्रेटरी ये देखो काफ़ी काफ़ी चर्चित नेम है, आपको पता होगा, जय शाह। जय शाह अमित शाह के बेटे हैं, इनको बीसीसीआई का बीसीसीआई के सेक्रेटरी पद पर चुना गया है। सो एक्चुअली इनका भी कार्यकाल कंप्लीट हो चुका है, बट किसकी वजह से अभी जब तक नया कुछ नहीं आ जाता है, नए मेंबर्स नहीं आ जाते हैं, तब तक इनको कार्यभार संभालना पड़ेगा। अब देखो क्वेश्चंस आपके डिज़ाइन होंगे कि यूएई, यूएई जहाँ पर आपका गेम खेला जा रहा है उसके बारे में आपको बहुत सारी नॉलेज पता होनी चाहिए। क्वेश्चंस उसके टर्म्स में भी डिज़ाइन हो सकते हैं। देखो इसका आ, मैं कोशिश करूँगा, देखो ये तो इस वाले क्वेश्चंस का आंसर सबको पता होगा। ईच एंड एवरीबडी जो वीडियो को अच्छे से देख रहा है, कंसंट्रेशन के साथ देख रहा है, मुझे इसमें इसका कमेंट में आंसर बताइए। यूएई की राजधानी क्या है? What is the capital of UAE? आपके पास ऑप्शंस हैं दुबई, शारजहां, अबू धाबी, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर आप लोग दोगे, इसका आंसर मैं नहीं दूंगा।
Now come to the next question. UAE किस महाद्वीप में स्थित है? कौन से कॉन्टिनेंट में स्थित है ये? यूरोप, एशिया, उत्तरी America, Africa. So Europe, UAE जो है आपका एशिया कॉन्टिनेंट में इस्टेब्लिश है, उसके अंदर लाई, लाई करता है। So the correct answer of this question is Asia. Next देखो, that's the most important question. देखो इसके बारे में रेयरली लोगों को पता होता है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। यूएई की मुद्रा क्या है? रुपया, दिरहम, यूरो, पाउंड। सो देखो रुपया india की है, दिरहम बात करते हैं तो दिरहम जो है ये यूएई की मुद्रा है, यूएई की करेंसी है। So the currency of UAE that is dirham, that is the you know most important question. क्योंकि देखो यूएई इंपॉर्टेंट क्यों बन गया, because वहाँ पर आईपीएल खेला जा रहा है, तो वहाँ के हमें you know most of the things के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है। That's the common thing. Next हम बात करते हैं निम्न में से किसका मुख्यालय यूएई के, यूएई के दुबई शहर में स्थित है। देखो हमारे पास कौन-कौन से, अ, अ, इस, कौन कौन से संस्थाएँ हैं जिनका दुबई के अंदर है, लाइक, लाइक बीसीसीआई ये india की संस्था है, इसका india के अंदर है मुंबई में। IOC, ICC, ATP. So ICC जो है Indian cricket world cup, actual में इसका, अ, जो संस्था है ये जो पूरी, अ, हर किसी कंट्री की संस्था को ऑर्गेनाइज करती है, इसको कट करेंगे। निम्न में से किसका मुख्यालय यूएई के दुबई शहर में स्थित है? आपके पास ऑप्शन है बीसीसीआई, आईओसी, आईसीसी, एटीपी। देखो अगर हम कंट्री वाइज बात करते हैं सो बीसीसीआई ये कंट्री, ये जो है india का गेम, अ, ऑर्गेनाइज कराने वाली एक संस्था है, इसका मुख्यालय मुंबई के अंदर है। सो, अगर हम आईसीसी की बात करते हैं तो आईसीसी इन सबको कंट्रोल, ये सबके you know ये जो बीसीसीआई है या फिर हर कंट्री की जितने भी you know game आयोजन कराने वाली जो संस्थाएँ होती हैं सब आईसीसी के अंदर आते हैं। तो आईसीसी का मुख्यालय दुबई के अंदर है, दुबई यूएई में दुबई के अंदर उसका मेन मुख्यालय है। So the correct answer is ICC. Next हम बात करते हैं यूएई के राष्ट्रपति कौन है। यूएई के राष्ट्रपति के बारे में पता होना चाहिए, अब्दुल नासिर, खलीफा बिन जायद नायान, परवेज़ मुशर्रफ, इनमें से कोई नहीं। So the correct answer is Khalifa bin, Khalifa bin Zayed Nahyan. So देखो ये नाम पता होना चाहिए, देखो नेम लेंथी नेम है उससे आप पता कर सकते हो। खलीफा आप अपने माइंड में सेट कर लेना, ठीक है। Khalifa belongs to the Dubai, so that means Burj Khalifa. So इससे आप इसके बेसिस पर आप ये नाम याद कर सकते हो। So that means the correct answer of this question is B. Next हम बात करते हैं, देखो आईपीएल में देखो कुछ कैप दिए जाते हैं, जो कुछ विनर्स होते हैं उनको एक अवार्ड दिया जाता है लाइक अ कैप। सो ये आपको पता होना चाहिए पर्पल कैप किस लिए दिया जाता है, ऑरेंज कैप किस लिए दिया जाता है। ये क्वेश्चंस डिजाइन होते हैं नॉर्मली।
सो क्वेश्चन क्या बना हुआ है, आईपीएल में पर्पल कैप क्यों दिया जाता है? सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी को, सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी को, सर्वाधिक कैच पकड़ने वाले खिलाड़ी को, इनमें से कोई नहीं। So the correct answer is सर्वाधिक, अ, विकेट लेने वाले खिलाड़ी को, जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है पूरे ओवरऑल गेम में। ऐसा नहीं कि बीच में से हम किसी को सेलेक्ट कर लेते हैं उसको ये, अ, अ, अवार्ड दे दिया जाता है, ऐसा नहीं होता है। जब आपका फाइनल हो जाता है, फाइनल के बाद जिसका भी performance in terms of wickets जिसने सबसे ज़्यादा लिए हैं, that is the correct answer. So that means जिसके सबसे ज़्यादा विकेट होते हैं पूरे ओवरऑल आईपीएल में, उस पर्टिकुलर संस्करण में, उसको ये पर्पल कैप दिया जाता है। अगर तो कभी-कभी पूछ लेते हैं, यहाँ पर शायद मेंशन नहीं होगा, ऑरेंज कैप किसके लिए दिया, दिया जाता है? ऑरेंज कैप जिसके सबसे ज़्यादा रन होते हैं उस पूरे पर्टिकुलर संस्करण, आईपीएल के संस्करण में, उसको ऑरेंज कैप दिया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखो आईपीएल का पहला संस्करण किस वर्ष, अ, में आयोजित किया गया था। देखो this one is the common questions, that means ये तो सबको पता होगा। देखो आईपीएल जो, जो लोग जनरली देखते हैं, ठीक है, उसमें जनरली ये चीज़, अ, स्टार्टिंग्स में कभी-कभी कुछ लोग ये जो कमेंटेटर बताना स्टार्ट करते हैं कि 2008 में ये हुआ था, उसके बाद ये हुआ था, तो वहाँ से जनरली पता चल जाती हैं कि चीज़ें। So this term is very important. इसकी शुरुआत, पहला संस्करण जो खेला गया था india के अंदर आईपीएल का, 2008 में खेला गया था। आपके पास ऑप्शन देख पा रहे हो, 2010 है, 2008, 2015, 2019। So the correct answer is 2008। आप क्या रखा गया? देखो अभी जल्दी में हाल ही में दिल्ली डेवर, डेयर डेविल्स का नाम चेंज किया गया है। आपके पास ऑप्शन आपको देखकर बताना है कि उसका नाम अब चेंज करके क्या रखा गया है। पै-, आपके पास ऑप्शंस जो दिख रहे हैं, Delhi top, Delhi new, Delhi Capitals या इनमें से कोई नहीं। सो, देखो अभी तक जो नेम था 12वीं संस्करण तक दिल्ली डेयर डेविल्स था, बट अब इसका नेम चेंज करके दिल्ली कैपिटल्स रख दिया है। So the correct answer of this question is Delhi Capitals. तो कभी-कभी ये जो मालिक हैं कौन सी टीम के, you know कौन मालिक हैं, ऑनर कौन है, ये भी क्वेश्चंस कभी-कभी पूछ लिया जाता है। जैसे मैंने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं उनको सेलेक्ट किया है। यहाँ पर आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस के मालिक कौन हैं? मुकेश अंबानी, नीता अंबानी, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो देखो मुकेश अंबानी, नीता अंबानी दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, दोनों ही मिलकर इस चीज़ को, अ, खरीदते हैं इस वाली टीम को, तो इसके दोनों मालिक, दोनों ही इसका option C is the correct answer. Please, अ, अगर जो, अ, इस जो भी कैंडिडेट नए हैं इस चैनल पर, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपके आने वाले you know जितने भी वीडियोस आ रहे हैं या फिर जो भी हम चीज़ ऐड कर रहे हैं, इससे आप लोगों को वो इन्फॉर्मेशन जाती रहे। Now come to the next question, Chennai Super Kings के मालिक कौन है? देखो चेन्नई सुपर किंग्स के मालिक आपके पास ऑप्शंस हैं बाबा रामदेव, मुकेश अंबानी, एन श्रीनिवास, इनमें से कोई नहीं। So correct option is N Srinivas. N Srinivas Chennai Super King के मालिक हैं।
तो कोई क्वेश्चन मैं मैं बोल रहा था ये क्वेश्चन बन सकता है। Question number twenty four, online gaming platform Dream Eleven के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा, इनमें से कोई नहीं। देखो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए ड्रीम इलेवन जो है अब की बार आयोजित करा रही है, उसने आपकी जो स्पॉन्सरशिप है आईपीएल की खरीदी है, किससे? लास्ट टाइम कौन थी? वीवो को रिप्लेस करके अब की बार कौन आई है? ड्रीम इलेवन आई है। ड्रीम इलेवन किस तरह की कंपनी है? एक ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म है। इसके एम्बेसडर कौन है? इसके एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी। तो चार टाइप के क्वेश्चन यहाँ से डिजाइन हो सकते हैं। किस टाइप की कंपनी है, किसको रिप्लेस करा है, चार टाइप के क्वेश्चन यहाँ से हो सकते हैं। तो Mahendra Singh Dhoni is the correct answer. Next, IPL में सौ मैच जीतने वाले कप्तान कौन है? देखो यहाँ पर दो टाइप के क्वेश्चन है। एक पूछा उसने आईपीएल में सौ मैच जीतने वाले कप आईपीएल के हंड्रेड मैच जीतने वाले कौन से कप्तान हैं? देखो एक पूछ सकता है कि सौ मैच जीतने वाली कौन सी टीम है और एक उसने पूछा है कौन से कप्तान हैं। तो हमारे पास ऑप्शंस हैं महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा, ईशांत शर्मा। देखो जो सौ मैच जीतने वाली टीम के जो कप्तान हैं वो है महेंद्र सिंह धोनी। एक तो क्वेश्चन ये डिज़ाइन होता है। एक क्वेश्चन डिज़ाइन हो सकता है कि आईपीएल में सौ मैच जीतने वाली जो टीम है, नॉट कप्तान, टीम कौन सी है? तो आपके पास वो टीम है मुंबई इंडियंस। तो ये क्वेश्चंस भी आपको पता होना चाहिए। तो Mumbai Indians correct answer on that case. So thank you so much guys to see this video and please subscribe and share this video to the needy peoples and.